नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel में हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोगों ने अभी तक थंबनेल में देख लिया होगा कि Marathon का SELECTION kaise kare, Marathon ka chayan kaise kare. तो ये चीज को समझने से पहले मैं इसके बारे में बताऊं, इससे पहले आपसे मैं एक सवाल पूछता हूं कि आप पहले ये सोचो कि आप Marathon किस लिए दौड़ना चाहते हो। अगर आपका पर्पस फिटनेस है तो उसके लिए एक Marathon होगा। अगर आपका पर्पस प्राइज मनी जीतना है तो एक Marathon होगा। अगर आपका नेम फेम कमाना है तो उसके लिए एक Marathon होगा। तो सबसे पहले आप ये सोचो कि आप किस लिए Marathon दौड़ना चाहते हो। उसके बाद मैं आप लोगों को, को और अच्छी जब ये बात बोलूंगा तो आप अच्छी तरह से इसको समझ सकोगे, अदरवाइज ये ऊपर ऊपर का बात हो जाएगा। मैं अगर सीधे बोल दूंगा कि ये ये Marathon में चले जाओ, उससे काम नहीं बनेगा। मैं अपने सारे वीडियो में यही बोलता हूं कि, कि कोई भी चीज को लॉजिकली सोचिए। अगर आप पूरा ये वीडियो मेरा देखोगे अंत तक तो आपको समझ में आ जाएगा कि आखिर Marathon में किस Marathon में हमको जाना चाहिए और क्यों जाना चाहिए। तो अंत तक वीडियो को बने रहिए। मैं अब इस वीडियो को दो भाग में मैं बांटता हूं। एक शुरू में आपको यह बताऊंगा कि किस किस Marathon में आपको पार्टिसिपेट करना चाहिए, कैसे पार्टिसिपेट आप कर पाओगे, और दूसरा मैं, मैं भाग में बताऊंगा कि किस कैटेगरी में आप, आपको भाग लेना चाहिए। क्योंकि एक Marathon एक टॉपिक हो गया और उसके अंदर कैटेगरी एक टॉपिक हो गया, दोनों एक नहीं है। आदमी ये कंफ्यूज होते हैं कि आप Marathon देखते हो, आपको लगता है कि बस हो गया, ऐसा नहीं है। आपको उस, उसके अंदर जो कैटेगरी होती है ना, जैसे कि आपने नोटिस किया होगा five K, ten K, twenty one K, forty two K, तो ये सब जो कैटेगरीज है इसमें हम कैसे जाएं और इसी को क्यों Select करें, मैं इस वीडियो में यह भी आपको बताऊंगा। तो अंत तक बने रहिए ताकि आप अच्छी तरह समझ सको। आज आप लोगों को बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। एकदम संयम बनाकर आराम से वीडियो को देखिए। अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब आते हैं मुद्दा बात पे। आप सबसे पहले यह समझो कि Marathon बहुत तरह का होते हैं। जो सबसे कॉमन Marathon अभी जो हो रहा है वो रोड रन वाला हो रहा है, जो कि हर स्टेट में कोविड के बाद से हर स्टेट में बहुत भारी मात्रा में हो रही है। और हेल्थ को प्रमोट करने के लिए अपने कंट्री के तरफ से भी, स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से हर तरह से सपोर्ट किया जा रहा है और Marathon को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो ये मैक्सिमम आपका रोड वाला होता है। इसके अलावा आपका ट्रेल रन होता है, वो भी Marathon में आता है। ट्रेल रन में क्या होगा कि वहां पर आपको अलग तरह का सरफेस मिलेगा, एलिवेशन वहां पे मिलेगा। यहां रोड वाला में एलिवेशन बहुत कम होगा, ना के बराबर होगा, पर वहां पर आपको एलिवेशन मिलेगा। रोड, रोड हो सकता है, कच्चा सड़क हो सकता है, कुछ भी हो सकता है।
तीसरा कि आपको स्नो Marathon आ गया है, वो नया ही कैटेगरी है। तो अलग अलग तरह का Marathon है। तो आपको सबसे पहले यह डिसाइड करना होगा और सबको सबसे पहले आपको यह सोचना होगा कि मैं किस Marathon पे पे जाना चाहता हूं और मेरा मेरा टारगेट क्या है, मैं Marathon क्यों दौड़ना चाहता हूं। क्योंकि अभी ऐसा है कि Marathon इतने हो रहे हैं कि आदमी को अच्छा भी लगता है पार्टिसिपेट करना, तो सिर्फ उससे नहीं होगा, आपको Marathon का इंपॉर्टेंस समझना होगा और उसमें उसके लिए प्रैक्टिस करना होगा। Marathon में सिर्फ पार्टिसिपेट करना बड़ा बात नहीं है, लास्ट में फिनिशिंग लाइन कंप्लीट करके आराम से आपको कोई तरह का इंजुरी नहीं हो, फ्रेश महसूस करो, ऐसा हो। नहीं तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है, मैं किसी को इस वीडियो में डराना नहीं चाह रहा हूं, पर बहुत सारे एथलीट जो कि Marathon कंप्लीट करते करते उनका बीच में ही यहां तक कि डेथ तक भी हो चुका है। तो आपको बहुत ही सोच समझ करके करना है, इसीलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। मैं आप लोगों को यह भी बताऊंगा कि आप लोग अगर जिस लेवल में भी हो उस लेवल में आपको किस तरह का इवेंट में पार्टिसिपेट करना चाहिए और, और कौन सा इवेंट कब पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो अब आते हैं हम लोग आप, आपको यह बताते हैं कि Marathon में कैसे पार्टिसिपेट करें, क्या-क्या बात का ध्यान रख करके। तो इसमें मैं दो बात है, एक कि एकदम नया रनर है और एक जो कि पहले से काफी दिन से दौड़ चुका है। दो तरह के लोग हैं। पहले मैं नया जो रनर है जो कि पहली बार Marathon में पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं उनके लिए मैं ये बात बता रहा हूं। उन लोगों को क्या करना है, सबसे पहला काम अपने लोकल इवेंट में, जहां लोकल हर एरिया का हर स्टेट में होता है, आप उस Marathon में पार्टिसिपेट करो। वो कितना बड़ा है कितना छोटा है उससे कोई मतलब नहीं है। मैंने खुद अपना पहला Marathon सबसे लोकल Marathon दौड़ा था, वो उसमें मुझे रजिस्ट्रेशन फी तक नहीं लगा था, पर मैं उस पर दौड़ा और उसमें बहुत कुछ मुझे सीखने के लिए मिला जो कि मैं आगे चल के बाकी Marathon में अपना उसको इस्तेमाल कर पाया। तो सबसे पहला आपको काम क्या करना है कि आपको एक लोकल छोटा Marathon में दौड़ना है ताकि आप उस उस माहौल के हिसाब से अपने आप को, को एडजस्ट कर सको। आप समझो गो, सम, समझ पाओगे कि होता क्या है वहां पर, किस तरह से हमको क्या क्या चीज का ध्यान देना पड़ता है। बहुत कुछ हम लोग कितना भी आपको यहां पर बैठ करके बताएं, पर आप खुद जब जाओगे ना तब आपको समझ में आएगा कि आपको क्या क्या कमी रह गई, आप, आपने क्या नया सीखा। हर लोग अपने हिसाब से कुछ नया सीखते हैं। तो सबसे पहला आपको काम क्या करना है कि कुछ एक छोटा सा इवेंट, कोई बड़ा नाम फेम का जरूरत नहीं है, लोकल कैटेगरी में भी होता है, वहां पे पार्टिसिपेट करो, हो गया। दूसरा, पुराने Marathon रनर हो, आपने काफी Marathon दौड़ चुका है, तो आपको अब क्या ध्यान देना है कि सर्टिफिकेशन चेक करना है। आपको यह देखना है कि Marathon जो हो रहा है क्या वो एम्स सर्टिफाइड है, AIMS। अगर वो सर्टिफाइड है तो आपको बहुत फायदा होने जा रहा है।
फायदा क्या होगा? फायदा यह होगा कि आप वो सर्टिफिकेट आपका पूरा ग्लोबली रिकॉग्नाइज होगा, यानी कि आप अगर हम लोग जिस देश भारत में रह रहे हैं, यहां से अगर हम बाहर विदेश में जाकर के भी दौड़ना चाहेंगे, यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया में, तो वहां पर भी इस सर्टिफिकेट का वैल्यू रहेगा, क्योंकि जो इंटरनेशनल लेवल के जो होते हैं Marathon, जैसे कि आप बर्लिन Marathon ले लो, टोक्यो Marathon ले लो, ये सब जो बड़े बड़े Marathon हैं, लंदन Marathon, तो इन लोगों का क्या है, एक क्वालिफिकेशन टाइम है। आप अगर उसमें दौड़ना चाहोगे ना तो आप आप ऐसे ज्वाइन नहीं कर पाओगे, उस पर आपको वो पार्टिसिपेट करने का मौका नहीं मिलेगा जब तक कि आपके पास एक वैलिड टाइम सर्टिफिकेट नहीं है। वो उस पर जब आप क्वालिफाई करने के लिए जाओगे तो वो आपसे पूछेगा कि आप अपना टाइम बताओ, आपने कितने टाइम पे ये इवेंट को कंप्लीट किया है, जिस कैटेगरी में आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो, तो वहां पर आपको वो टाइम शो करना पड़ेगा। और आपके पास अगर एम सर्टिफाइड का का सर्टिफिकेट है तो वो टाइम जब दिखाओगे तो बड़े इवेंट में भी आप पार्टिसिपेट करने के लायक हो जाओगे, अगर आप क्वालिफिकेशन टाइम के अंदर में आते हो तो। अब उसका क्वालिफिकेशन टाइम क्या है उसके लिए एक अलग से वीडियो बन जाएगा, पर यह आप समझ लो कि एम सर्टिफाइड होने से आप आप ग्लोबली कहीं पर भी पार्टिसिपेट कर पाओगे। तो ये काम जब आप दो चार इवेंट दौड़ लेते हो, आपके अंदर में पूरा कॉन्फिडेंस आता है, आप समझ जाते हो Marathon में होता क्या है, क्योंकि एक एक जैसे जैसे आप Marathon में रन करते हो तो आप नया नया सीखते हो। आप कोई भी चीज जा करके नया जगह में ट्राई नहीं कर सकते हो, आप हिट हिट एंड ट्रायल नहीं चल रहा है, वहां के लिए आपको पूरा फुल्ली प्रिपेयर्ड होना पड़ेगा। और फुल्ली प्रिपेयर्ड आप ऐसे भी हो जाओगे अगर उन लोग का अगर क्वालिफिकेशन टाइम सिर्फ देखोगे ना, जो टाइम क्वालिफाई करने के लिए देते हैं, अगर आपने अच्छा प्रैक्टिस नहीं किया तो वो क्वालिफिकेशन टाइम को ही क्लॉक नहीं कर पाओगे। तो आप सबसे पहले ध्यान क्या देना है, नए रनर हैं तो छोटा इवेंट दौड़िए, लोकल इवेंट दौड़िए ताकि कुछ सीख सको। उसके बाद आप सर्टिफिकेशन चेक कीजिए कि किस सर्टिफिकेशन का ये इवेंट हो रहा है। फिर तीसरा, अगर आप इवेंट में बहुत मेहनत कर रहे हैं और आप प्राइज मनी भी जीतना चाहते हैं तो अलग अलग इवेंट प्राइज मनी भी रखता है। जैसा जैसा आप प्राइज मनी के हिसाब से भी अपना सेलेक्ट SELECTION कर सकते हो किस इवेंट में आप जाना चाहते हो। ये सब बातें हो गई। इसके अलावा आपको यह भी देखना है कि ये जो Marathon हो रहा है ये कहां हो रहा है। कहां हो रहा है का, का मतलब यह है कि मान लीजिए कि जैसे कि मैं झारखंड राज्य का हूं तो हमारे यहां का जो क्लाइमेट है उससे मिलता जुलता क्लाइमेट जहां का है उस जगह पे आप पहले जाकर के दौड़ने का प्रयास कीजिए। एक बार में आपको क्लाइमेट चेंज करने का जरूरत नहीं है, नहीं तो आपका आपका बॉडी को शॉक लगेगा और आप Marathon को कंप्लीट भी नहीं कर पाओगे। इसीलिए जितने भी Marathon है जो कि अलग जगह में होते हैं, जैसे कि लद्दाख अपने अपने इंडिया का वन ऑफ द बेस्ट और सबसे रेपुटेटेड Marathon में आता है। क्यों आता है? क्योंकि वहां पर दौड़ना सबके बस की बात नहीं है। वो हाई एल्टीट्यूड में होता है, जहां पर आपको ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है, तो वहां पे जाकर के आपको अपने शरीर को एल्कमेटाइज करना पड़ता है। वहां का वातावरण के हिसाब से, अगर लोकल भाषा में बोले, वहां का वातावरण के हिसाब से आपको अपना शरीर को एडजस्ट करना पड़ता है। कोई भी आदमी एक बार में नया जगह जाकर के वहां के हिसाब से नहीं कर पाएगा। आप नॉर्मल आपने ये चीज नोटिस किया होगा कि एक राज्य से दूसरा राज्य जाने में आदमी बोलते हैं कि भाई कि वहां का पानी सूट नहीं किया, तबीयत खराब हो जाता है। तो आप ये समझो कि आपको कोई इन इन बातों का भी ध्यान देना है। ऐसा नहीं है कि किसी जगह में इवेंट हो रहा है तो अच्छा प्राइज मनी भी मिल रहा है, सर्टिफिकेशन भी अच्छा है, तो हम वहां जाकर दौड़ लेंगे। आप ये सोचो कि क्या उस हिसाब से आपका शरीर सेट है, तब आप जाकर के वहां दौड़ोगे। तो अभी तक आप लोगों ने समझ लिया कि Marathon किस तरह का होता है और क्या क्या चीज को आपको ध्यान देना है। हो गया। अब आते हैं हम ये कैटेगरी वाइज, जो कैटेगरी रहता है। अभी Marathon एग्जैक्टली जो Marathon वर्ड है ये आया है 42 किलोमीटर के लिए, पर उसके अंदर में छोटे छोटे इवेंट को और ऐड किया गया है, क्योंकि 42 किलोमीटर हर आदमी का दौड़ने का बस का बात नहीं है। इसके लिए काफी मेहनत, काफी प्रिपरेशन, बहुत समय देना पड़ता है, तब जाकर के उस टाइप उस लेवल पे आप पहुंच पाओगे। और मैं कुछ उदाहरण भी अभी आपको समझाऊंगा सम, कि क्यों आपको ये पार्टिकुलर कैटेगरी को चूज करना चाहिए। अभी जो कैटेगरी है, जैसे कि शुरू हो गया है किड रन थ्री किलोमीटर का, तो ये आप देख लो, ये इसमें तो आप आओगे नहीं। फाइव किलोमीटर का फन रन या फैमिली रन होता है, जिसमें कि लोगों को प्रमोट किया जाता है, उन लोगों का हौसला बढ़ाया जाता है कि ताकि आप फिटनेस लाइन पे आगे बढ़ें, आगे चल करके आ, और आगे आए, फिटनेस जर्नी को बढ़ाएं, उसके लिए ये बनाया गया है। अब मेन बात स्टार्ट होता है टेन किलोमीटर, ट्वेंटी वन किलोमीटर का हाफ Marathon और फोर्टी टू किलोमीटर का फुल Marathon का। इसमें अब क्या है कि आपको यहीं पे सबसे ज्यादा लड़के एथलीट जितने हैं वो मिस्टेक कर जाते हैं कि उन लोगों को समझ में नहीं आता है कि कौन सा डिस्टेंस का SELECTION करें। तो मैं अब यही बात आप लोगों को समझाने जा रहा हूं, आराम से ठंडे दिमाग से सुनिए पूरा बात। क्या है, बच्चे वाला इवेंट में तो आपको पार्टिसिपेट करने का ऐसे भी नहीं मिलेगा। Family run, fun run five kilometre का, उस अगर आपने थोड़ा दो चार महीना प्रैक्टिस किया तो उसके उसके लेवल के ऊपर आप चले गए, दस किलोमीटर से आप आते हैं। पर बहुत लोगों का दिमाग में ऐसा है कि उन लोग सोचते हैं कि नहीं मैं डेली दो किलोमीटर दौड़ता हूं तो दस किलोमीटर तो आराम से दौड़ लूंगा, या दस किलोमीटर मैं दौड़ रहा हूं तो हाफ Marathon भी दौड़ लूंगा। पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। इस चीज को आप बात को नोट डाउन कर लो। जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता है वैसे वैसे समस्या बढ़ती है, वैसे वैसे और आप लोगों का नया नया तरह का चीज को महसूस होता है, अलग अलग तरह का प्रॉब्लम आता है, उस हिसाब से आपका प्रिपरेशन का जरूरत पड़ता है, उस हिसाब से आपका डाइट का जरूरत पड़ता है, बहुत कुछ मायने रखता है। मैं मैंने ऐसे कई सारे लोगों को देखा है जो सिर्फ चलने से शुरू किए थे, जो कि चार छह महीना होते होते वो जाकर के हाफ Marathon, यहां तक कि इस बार जो कोलकाता का 25 के का इवेंट हुआ था उसमें 25 के का इवेंट दौड़ गए। तो सुनने के लिए बहुत अच्छा लगता है कि भाई इसने तो सिर्फ जहां चलना शुरू किया था छह महीना में जाकर के 25 किलोमीटर का डिस्टेंस दौड़ गया। पर मैं हर आदमी को यह चीज रिकमेंड बिल्कुल नहीं करूंगा। एक्सेप्शन हर जगह होते हैं, तो उस तरह का आपको नहीं करना है। आपको सबसे पहले यह देखना है कि आप किस लेवल पे हो। आप क्या 10 किलोमीटर का जो इवेंट में अगर पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो 10 किलोमीटर के लिए क्या आपका शरीर उस हिसाब से तैयार हो चुका है? आप पहले ये सोचो। अगर आप 10 किलोमीटर के लिए तैयार हो चुके हो तो उसी कैटेगरी में आपको जाना है। मैं अपना पर्सनल एग्जांपल दे देता हूं। मैं एयरटेल दिल्ली हाफ Marathon का Marathon का वर्चुअल रन का एज कैटेगरी का विनर हूं, पर मैं टेन के किलोमीटर का इवेंट में दौड़ रहा हूं और मेरा लॉन्ग रन जो है हर संडे को मैं 21 किलोमीटर दौड़ता हूं, तो उस हिसाब से मैं हाफ Marathon तक का तो डिस्टेंस आराम से दौड़ सकता हूं, पर मैं फिर भी टेन के दौड़ रहा हूं। क्यों? क्योंकि मेरा टारगेट अलग है। आप ये भी सोच लो कि आपका टारगेट क्या है। आप अगर चाहते हो कि नहीं कि मुझे 21 किलोमीटर या 42 किलोमीटर का का मेडल चाहिए, सर्टिफिकेशन चाहिए, तो आप उस पर जा सकते हो। पर आप ये समझ लो कि आपको इवेंट खत्म होने के बाद में आपको फ्रेश महसूस भी होना चाहिए, आप एकदम फिट रहने चाहिए। ऐसा नहीं हो कि इवेंट आपका पहला इवेंट अंतिम इवेंट ना हो जाए। आपको क्या करना है कि सीढ़ी बाय सीढ़ी चढ़ते जाना है। आप अपने आप शरीर को समय दीजिए, बिल्ड कीजिए। जब आप एक स्टेज पहुंच जाओगे, स्टेज एक स्टेज में आप पूरा कंप्लीट हो जाओगे, पूरा लगेगा कि नहीं यहां पे तो मुझे कोई तरह की समस्या नहीं है, तब दूसरा स्टेप में जाइए। बहुत बहुत कोई हड़बड़ी में रहते हैं, उसके कारण क्या होता है कि जैसे तैसे करके इवेंट कंप्लीट करते हैं। अब जैसे तैसे करके अगर इवेंट आपको कंप्लीट करना है तो आप किसी भी कैटेगरी में कर सकते हो, पर ऐसा नहीं होता है। आप इवेंट में जब जाओगे तो आप नोटिस करना, जितने भी लड़के या लड़कियां जो कि टॉप के फिनिशर सब हैं, वो लोग का खाली ऊपर से नीचे आप देख लोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये लोग कि, किस लेवल का प्रिपरेशन है उनका। उन लोगों का कपड़ा लता जूता हर चीज पूरा वेल मेंटेन रहेगा। उन लोगों का शरीर को देख करके, बॉडी को देख कर आपको लगेगा कि नहीं ये लोग ने प्रिपरेशन किया है। जब आप कोई भी इवेंट में कैटेगरी में रहो, चाहे दस किलोमीटर में रहे, चाहे हाफ Marathon, चाहे फुल Marathon में, जो लाइन में आप देखोगे ना, बहुत कोई जैसे तैसे कपड़ा लता पहन करके आ जाते हैं। इसका मतलब उनको देख के ही समझ में आता है कि वो लोग का प्रिपरेशन कुछ नहीं है और वो लोग सिर्फ आए हैं रिप्रेजेंट करने के लिए। पर वैसे लड़कों और लड़कियों के साथ होता क्या है कि पूरा इवेंट को, को दौड़ के भी कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। आप सिंपल भाषा में समझो कि जो भी इवेंट में आप पार्टिसिपेट कर रहे हो उस इवेंट को अगर आप दौड़ करके पूरा कंप्लीट कर सकते हो तो उस कैटेगरी में आपको नाम लिखाना है। सिंपल सा भाषा है। अगर आप इस लेवल पर पहुंच गए हो, मैं 10 किलोमीटर आराम से दौड़ लेता हूं, इसलिए मैं 10 किलोमीटर पे अपना कैटेगरी पे चूज करता हूं। आप जिस कैटेगरी में कंफर्टेबल हो उस पर करो। आदमी लोग बोलते हैं कि नहीं कि आप दौड़ करके चल करके दौड़ करके चल करके ऐसा भी करके कंप्लीट कीजिए। सिर्फ कंप्लीट करना अगर आपका टारगेट है तो आप समझो। मैं आप लोगों को यह बता दे, बता रहा हूं कि किस किस तरह से आपको चयन करना चाहिए। आपने पहला तो समझ लिया कौन कौन सा Marathon किस तरह से आपको चयन करना चाहिए। अब यहां कैटेगरी में बता बता दिया कि आप अपने आप को देख लो कि आप किस लेवल पे हो, आपको समझ में आ गया कि आपका लेवल कितना है, उसके हिसाब से आप कैटेगरी चूज करो। नहीं तो आपका पहला Marathon लास्ट Marathon नहीं होना चाहिए, पहल, क्योंकि पहला Marathon कभी अंत Marathon हो, होना ही नहीं चाहिए, ऐसा आप मान करके चलो और समय दीजिए। बहुत कोई बोलते हैं कि पूछते हैं कि हाफ Marathon के लिए और फुल Marathon के लिए कितना समय लगेगा, तो आप ये समझो कि हर आदमी का शरीर अलग है, आपको जितना समय लगेगा हो सकता है मुझे उतना समय नहीं लगे, मुझे कम भी लग सकता है, मुझे ज्यादा भी लग सकता है। बहुत ने मुझे मैसेज किया है कि मैं बहुत दिन से दौड़ रहा हूं पर मेरा टाइम कम नहीं हो रहा है। तो आप समझो कि यानी कि आप जिस इवेंट के लिए जा रहे हो उस इवेंट के लिए आप प्रिपेयर ही नहीं हो। इसका सिंपल सा मतलब यही हुआ ना कि आप आपको जो क्वालिफिकेशन टाइम है, जो फिनिशिंग टाइम है, उसको भी आप, उसमें भी आपको एक्स्ट्रा टाइम लग रहा है, यानी कि आप पूरा प्रिपेयर नहीं हो। और पूरा प्रिपेयर नहीं हो इसका मतलब है कि आप जब वहां इवेंट में जाओगे उस टाइम को जब उस टाइम के अंदर में कंप्लीट करना चाहोगे तो आपको अपने शरीर को फोर्स करना पड़ेगा, जोर जबरदस्ती करना पड़ेगा, और ये करने के चक्कर में आपको इंजरी हो जाएगा, जो कि बिल्कुल भी सही चीज नहीं है। तो आप पहले अपने आप को उस लेवल पर प्रिपेयर करो, समय दीजिए। Marathon आते जाते रहेंगे, शरीर जो है अपना वो एक ही बार मिला है, उसको बर्बाद नहीं करना है। तो बहुत सोच समझ करके आप इवेंट का चयन कीजिए। किसी प्रकार का समस्या रह गया हो तो कमेंट में कमेंट कीजिए। मेरा नंबर अबाउट सेक्शन में है, वहां से आप व्हाट्सअप कर सकते हो, मुझे कॉल कर सकते हो। मुझसे जितना मन पड़ेगा मैं आप लोगों को मदद करने का प्रयास करूंगा। इतना दूर तक वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।